हम लोगों ने अ, फ्रांसीसियों का भारत आगमन देख लिया था, फ्रांसीसी कंपनी का भारत आगमन। आज हम लोग डेनिश, जिसको हम लोग डेनमार्क के नाम से भी जानते हैं, उनके बारे में आज हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो भारत में यूरोपीय व्यापारिक शक्तियों के आगमन के संदर्भ में डेनमार्क के व्यापारी का उल्लेख करना भी जरूरी है। इसको डेन्स के नाम से भी जानते थे, डेनिश पीपुल भी कहते थे। डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब होती है? तो 1616 में होती है। कब होती है? तो 1616 में डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी की क्या होती है? स्थापना होती है। तारीख महत्वपूर्ण है, आप लोग चाहे तो इसे याद कर सकते हैं, ठीक है। कब होती है? ठीक है, तो 1616 में, ठीक है। और इसने ध्यान में रखेंगे 1620 में ट्रैंकोबर, ठीक है, तमिलनाडु के पूर्वी तट पे कारखाना स्थापित किया। तो 1616 में भारत में आती है और 1620 में अपनी पहली कारखाना स्थापित करती है। तो याद रहेगा ना आपको, भूलेंगे तो नहीं। तो 1620 में पहली कारखाना भारत में स्थापित की, कहाँ पे? तमिलनाडु में। डेन्स अपनी व्यापारिक गतिविधियों से अधिक मिशनरी गतिविधियों के लिए जानी जाती थी। मिशनरी मतलब समझ रहे हैं ना, अपने धर्म का प्रचार करना। तो व्यापारिक गतिविधि कम करती थी, अपने धर्म का प्रचार अधिक करती थी, ठीक है, इसलिए जानी जाती थी। एक जो था ना सेरामपुर, ठीक है, सेरामपुर की बात करेंगे तो ये डेन्स का यहाँ पे फैक्ट्री था, बस्ती था। डेन्स ने कलकत्ता के नजदीक सेरामपुर में 1755 में मुख्य व्यापारिक बस्ती की स्थापना की और इनकी व्यापारिक गतिविधियों का मुख्य केंद्र रहा था, ठीक है। देखिए फैक्ट्रियां बहुत जगह होती थी, फॉर द ट्रेड, व्यापार की बात करेंगे तो फैक्ट्रियां बहुत जगह होती थी, लेकिन एक उनका मुख्य केंद्र होता था, ठीक है। जैसे किसी बात करेंगे, ब्रिटिश ने जब अपना एक्सपेंड किया तो उन्होंने भी प्रेसिडेंसी बनाया, जैसे कलकत्ता प्रेसिडेंसी बनाया, मद्रास प्रेसिडेंसी बनाया, बम्बई प्रेसिडेंसी बनाया, ठीक है। बाकी फैक्ट्रियां कई जगह छोटी छोटी होती थी, लेकिन ब्रिटिश का प्रेसिडेंसी क्या होता था, प्रमुख होता था। उसी तरह डेन्स की भी फैक्ट्रियां कई जगह थी, लेकिन इन्होंने क्या किया, ये मतलब अ, कलकत्ता में सेरामपुर में 1755 में अपना मुख्य व्यापारिक केंद्र बनाया, जो आगे भी इनके व्यापारिक गतिविधियों का मतलब केंद्र बना रहा, ठीक है। और बाद में जाके ये भी प्रश्न पूछा जाता है, ब्रिटिश ये बहुत समय तक गतिविधि को चला नहीं पाई, वाणिज्यिक अव्यवस्थापनाओं को कभी भी महत्वपूर्ण इनकी नहीं रही, ठीक है, व्यापार में कभी ज्यादा दिलचस्पी लेते ही नहीं थे। अठारह सौ चौवन ईस्वी में ब्रिटिश सरकार को अपनी सारी संपत्ति बेचकर निकल जाती थी। ये भी पूछा जाता है, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाता है, से ब्रिटिश सरकार को किस व्यापारिक कंपनी ने सारी संपत्ति बेच दी थी? तो डेन्स ने बेची थी। किसने बेची थी? तो डेनिश कंपनी ने अपनी सारी संपत्ति बेचकर मतलब किसे चली गई, वापस अपने देश चली गई, ठीक है। तो ध्यान रखना अठारह सौ चौवन में इसने सारी संपत्ति बेचकर कहाँ चली गई, तो अपने देश चली गई, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना, महत्वपूर्ण प्रश्न यही बनता है इनसे। और दूसरा बनता भारत 1616 में आया, 1620 में सबसे पहली अपनी कारखाना स्थापित किया। तीसरा प्रश्न ये बनेगा से डेनिश व्यापारिक कंपनी का प्रमुख केंद्र कौन था, तो क्या बताएंगे, तो कलकत्ता के नजदीक क्या हुआ करता था? तो कलकत्ता के नजदीक श्रीरामपुर हुआ करता था, ठीक है।
श्री राम।
तो श्रीरामपुर का नाम क्या है? काफी अधिक महत्वपूर्ण है, इसे आप याद रखेंगे, ठीक है।
श्री राम।
और इसने अपने सारे परिसंपत्ति को किसे बेच दी थी, तो क्या बताएंगे, किसे बेच दिया था?
ब्रिटिश को।
हाँ, ये प्रश्न बीपीएससी में भी पूछा है और यूपीएससी में भी पूछा है, ठीक है। तो इसे आपको ध्यान में रखना चाहिए, ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है ये, क्योंकि कई बार रिपीट किया गया है। अब यहाँ पे देखेंगे जब यूरोपियन कंपनियां जब आई तो उन्होंने व्यापार का क्या स्ट्रक्चर बनाया, उनके तरीके क्या थे, उसके बारे में हम लोग सबसे पहले देखेंगे। तो सबसे पहले तो जो यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनी जो आई थी, क्यों आई थी? व्यापार के उद्देश्य से ही आई थी, ठीक है। पहला उद्देश्य इनका क्या था? केवल व्यापार, राजनीति नहीं। लेकिन बाद में व्यापार के साथ इन्होंने राजनीति भी करना शुरू कर दिया, राजनीतिक गतिविधियों में भी संलग्न हो गया, लेकिन शुरुआती दौर में तो ये नहीं थे। तो जब यूरोपीय औपनिवेशिक शक्तियों ने भारत से व्यापार करना शुरू किया तो उनके सामने एक ही समस्या थी, भारत में लाए गए सामान के बदले में भारत को किस चीज की आपूर्ति की जाए। क्योंकि भारत की बात करेंगे या चीन की बात करेंगे या फिर पूर्वी देश की बात करेंगे, वो सबके सब संपन्न थे। आप हमें क्या दोगे? आपके यहाँ खेती तो होती नहीं है, ठीक है, वर्ष के सात से आठ महीने बर्फ से ढके रहते हैं, ठीक है। कोई भी ऐसा चीज नहीं था यूरोप को जो भारत और चाइनीज को दे पाए, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे पूर्वी देश की बात करेंगे, भारत और चीन जो थे बहुत अधिक समृद्ध थे। बदले में इनको देना कैसे क्या पड़ता था? तो बदले में इनको चांदी देना पड़ता था। क्या देना पड़ता था? चांदी देना पड़ता था, ठीक है। यूरोप के खानों से क्या कर, सॉरी, दक्षिण अमेरिका के खानों से क्या करते थे ये लोग, सोना चांदी निकालते थे। अब भारत और चाइना में क्या करते थे, व्यापार के बदले में देते थे और यहाँ से मतलब क्या करते थे, सामान लेकर जाते थे। तो इनके बारे में बहुत अधिक समस्या थी। सारा यूरोप का चांदी जो था भारत और चीन में आके मतलब क्या होता था, खप जाता था, ठीक है ना। अगर मान लीजिए ट्रेड करना कब फायदा होगा, जैसे मैं मान लीजिए मैं और आप आपस में ट्रेड कर रहे हैं, तो मैं आपसे बिस्किट खरीद रहा हूँ तो आप हमसे चॉकलेट खरीद रहे हो, ठीक है, तो एक बैलेंस बनी हुई रहेगी। नहीं, आप केवल हम ही आपसे बिस्किट खरीद रहे हैं और आप हमसे कुछ खरीद ही नहीं रहे हो, तो क्या होगा, हमको एक बहुत बड़ी संख्या में आपको मुद्रा देनी पड़ेगी, लेकिन वो कितने समय तक दिया जाएगा, एक समय के बाद जाके चीजें समाप्त हो जाएगी। तो सारे यूरोपियन कंपनियों के लिए सबसे बड़ी क्या थी, समस्या थी कि भाई साहब अगर व्यापार हो रहा है तो सामान ले जा रहा है तो सामान के बदले में पेमेंट क्या करे, क्योंकि हम तो आपके साथ व्यापार कर रहे हैं लेकिन आप हमारे साथ बिल्कुल भी नहीं कर रहे हो, ठीक है। तो उन्हें ब्रिटियन की सम, ब्रिटियन की समस्या और एशिया के साथ प्रतिकूल व्यापार संतुलन की समस्या से जूझना पड़ा। प्रतिकूल का मतलब होता है ट्रेड डेफिसिट। जैसे हम जब चाइना के साथ व्यापार करते हैं ना तो हम उनको दस रुपया का सामान भेजते हैं, तो वो हमारे यहाँ क्या करते हैं, बीस रुपया का सामान बेच देते हैं। तो दस रुपया क्या हो गया, ट्रेड डिफिसिट हो गया, व्यापार असंतुलन हो गया। व्यापार संतुलन है तो ठीक है, दस रुपया हम आपके यहाँ बेच रहे हैं, दस रुपया आप हमारे यहाँ बेच रहे हो, ठीक है, दोनों को लाभ हो रहा है। लेकिन उस समय यूरोप में क्या होता था, भारत से बहुत सारी चीजें जाती थी और वहां से कुछ भी हम लोग लेते नहीं थे।
उन्होंने सोलहवीं शताब्दी में दक्षिण अमेरिका की खानों से सोना चांदी निकाल के यूरोप को समृद्ध किया और उसका उपयोग अनिच्छुक रूप में पूर्व से आयात वस्तुओं को खरीदने में किया। यहाँ पे पूर्व शब्द का यूज हो रहा है, ठीक है, क्योंकि अपने आप को वेस्ट मानते थे और हमें क्या बोलते थे, भारत चीन इस सबको पूर्व मानते थे, ठीक है, इसलिए बोलते थे ईस्ट इंडीज, ठीक है, ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे मतलब क्या होता था, वस्तुओं को खरीदने के लिए मतलब मुख्यतः क्या करते थे, सोना और चांदी ये लोग देते थे। यह दर्ज किया गया कि 1660 और 1699 के पूरब को निर्यातित निर्या, निर्यातित सोना और चांदी की मात्रा में कुल छियासठ प्रतिशत थी, ठीक है। मतलब जो यूरोप में जितने सोना और चांदी थे ना, वो 1660 और 1699 के बीच में 66 परसेंट जो था पूरब में आता था, और 1680 और 1689 के बीच में यह लगभग 87 परसेंट तक पहुंच गई, ठीक है। मतलब समझ कितना मतलब क्या हो रहा है, काफी मात्रा में क्या हो रहा है ना, बढ़ोतरी यहाँ पे देखने को मिल रही है, ठीक है। और आगे भी आप देखोगे तो अंग्रेजों ने 1700 और 1750 के बीच में 270 लाख रुपए की कीमत की चांदी और 90 लाख की अन्य वस्तुएं भारत भेजी। लेकिन 1750 के बाद औद्योगिक क्रांति के आगमन के साथ स्थितियों में परिवर्तन होना शुरू हुआ। अब औद्योगिक क्रांति की जब शुरुआत जब यहाँ पे होती है, यूरोप से होती है, इंग्लैंड से होती है, तो हमारे यहाँ तो फैक्ट्रियां तो नहीं थी। तो ये अब ये लोगों ने चालाकी क्या किया, तो हमारे यहाँ से रॉ मटेरियल को ले जाते थे और वहां से चीजों को तैयार करके क्या करते थे, भारत के बाजार में ही आके बेचते थे। क्योंकि जब औद्योगिक क्रांति की शुरुआत हुई तो इन देशों की स्थिति थोड़ा क्या होगी, पहले के कंपेरिजन में अच्छी हो गई। 1760 और 1809 के बीच में 140 लाख रुपए मूल्य की चांदी निर्यात की, जबकि अन्य वस्तुओं का निर्यात केवल 485 लाख तक बढ़ गया, ठीक है। वाणिज्यवादी विश्वास के अनुसार बुलियन, ठीक है, बुलियन ध्यान में रखेंगे। बुलियन जो होता था, सोने चांदी की ईंटें का निर्यात किसी देश की अर्थव्यवस्था की समृद्धि के लिए नुकसानदेह हो सकता है। मतलब जो अर्थशास्त्री कहते हैं कि अगर सोना चांदी के अगर आप निर्यात कर रहे हो किसी देश में, तो आपके देश की अर्थव्यवस्था के लिए क्या हो सकता है ना, नुकसानदेह हो सकता था। और कंपनियां जो भारत में ट्रेड करती थी उसके चलते में क्या सोना चांदी ही देती थी। अतः इस दौरान यूरोपीय कंपनियां पूरब की वस्तुओं के बदले दूसरी चीजें देने का विकल्प ढूंढ रही थी। मतलब अब यूरोपियन कंपनियां क्या सोच रही है, भाई साहब सोने चांदी ना दे, उसके बदले में क्या दे, कोई दूसरा वस्तु ढूंढे। तो दूसरा वस्तु भारत में लेगा क्या, तो चीन को तो इन्होंने अफीम देना शुरू कर दिया, ठीक है, वहां के सारे लोगों का अफीमची बना दिया, ठीक है। तो चीन में इन्होंने क्या किया, भारत से क्या करते थे, अफीम का व्यापार होता था, स्पेशली बिहार से ही होता था, चीन में जाके बेचते थे। लेकिन भारत में इन्होंने क्या किया उसके बारे में हम लोग देखेंगे।
अंतर एशियाई व्यापार पर कब्जा करने के लिए इस समस्या का आंशिक समाधान खोजा। यूरोपीय व्यापार मसालों के द्वीप से लौंग और जापान से तांबा भारत और चीन तक पहुंचाते थे। भारतीय सूती वस्त्र को दक्षिण पूर्व एशिया और फारसी कालीन भारत तक पहुंचाते थे। इस तरह भारत से आयातित माल का कुछ मूल्य चुकाते थे। मतलब क्या करते थे, भारत से ही सामान को ले जाके अन्य देशों में जाके बेचते थे और वहां से जो मूल्य जो प्राप्त होता था उससे भारत से मतलब चीजों को मतलब क्या करते थे, खरीदने के लिए प्रयोग करते थे। हालांकि अठारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में अंग्रेज व्यापार घाटे का संपूर्ण समाधान तभी प्राप्त कर पाए जब अंग्रेजों ने बंगाल से राजस्व वसूलना शुरू किया और चीन को अफीम का निर्यात करने लगे। ठीक है, अब यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या थी, चीन के साथ भी व्यापार करना चाहते थे, चीनी रेशम का व्यापार करते थे और चीन जो था सब काफी समृद्ध था, भारत जैसा समृद्ध था उसी तरह चीन भी समृद्ध था। तो चीन को दे तो दे क्या, तो चीन के लोगों ने इन्होंने क्या किया, अफीम का लत लगाई। एक बार जब अफीम का लत लग जाता है तो लोग उस पर निर्भर हो जाते हैं। ठीक है, तो बिहार में अफीम का खेती करवाते थे और अफीम को तैयार करके पटना भेजते थे, पटना से कलकत्ता जाता था, कलकत्ता में अफीम की बोली लगती थी और उसके बाद उसको चीन भेज दिया जाता था। और चीन के जब नागरिकों को अफीम का जब लत लग गया तो उसके ऊपर डिपेंडेबल होने लगे। ठीक है, तो उनके ऊपर बड़ी संख्या में क्या करते थे, चीनी नागरिक जो थे सिक्के से मतलब अफीम खरीदते थे। ठीक है, तो चीनी नागरिक को इन्होंने क्या लगा, अफीम का लत लगा दिया। अब चीनी नागरिक जो दिन भर नशा में रहते थे, इधर पलटते रहते थे, उधर पलटते रहते थे, तो वहां के जो शासक जो था, तत्कालीन शासक, उसको काफी अधिक मतलब चिंता हुआ। तो उन्होंने मतलब क्या किया, चीन में अफीम को बैन कर दिया। ठीक है, और इसी को लेकर चीन के साथ इनका जो होता है अफीम युद्ध होता है। ठीक है, तो अफीम युद्ध लड़ा गया और आई थिंक दो या तीन, तीन अफीम युद्ध आई थिंक हुए थे ना, दो या तीन भूल रहा हूँ मैं, एक्चुअल में याद नहीं आ रहा है। जो भी हुआ था ना, जितना भी सारे ही अफीम युद्ध में क्या हो गया, चीनी सरकार मतलब क्या हो गई, पराजित हो गई। उसके बाद चीन पे लगभग इनका अधिकार हो गया और वहीं से कॉन्सेप्ट निकल कर कट द चाइनीज लेमन, मतलब चीनी खरबूजे को काटना। ठीक है, तो सोलहवीं या सत्रहवीं शताब्दी के दौरान यूरोपीय कंपनियां एशियाई से लाई गई वस्तुओं को यूरोप, अफ्रीका, अमेरिकी महाद्वीप, अन्य मध्य पूर्व के बाजारों में बिक्री से भारी मुनाफा कमाते थे। एशिया से चीजों को लेकर जाते थे, ठीक है, एशिया से चीजों को लेकर जाते थे, डैट मीन्स चाइना से, भारत से चीजों को लेकर जाते थे, उसको जाके यूरोप में बेचते थे, उसको जाके अफ्रीका में बेचते थे, उसको जाके अमेरिकी महाद्वीप में बेचते थे। अमेरिकी महाद्वीप कह रहा हूं तो नॉर्थ और साउथ अमेरिका दोनों, ठीक है, और उनसे काफी अधिक उनको प्रॉफिट होता था। यूरोपीय शक्तियों ने यूरोप, अमेरिका और भारत, अफ्रीका के बीच में एक त्रिकोणीय व्यापार प्रारंभ किया। ठीक है, त्रिकोणीय व्यापार समझ रहे हैं ना, भारत से चीजों को उठाते थे, यूरोप, अमेरिका और अफ्रीका में जाके क्या करते थे, बेच देते थे। चीजें कहाँ से ले रही है, भारत से ले रहे हैं, बेच कहाँ पे रहे हैं, यूरोप में, अमेरिका में, अफ्रीका में बेच रहे हैं।
यूरोपीय औपनिवेशिक शक्तियां अमेरिका के बगानों के दासों की नियुक्ति करती थी। अब यहाँ पे क्या होता था ना, यूरोपीय की जो औपनिवेशिक शक्तियां जो थी और अमेरिका के बगानों के लिए दास की नियुक्ति करती थी। दास जिसको गुलाम कहते थे। ये दास कहाँ से लाए जाते थे? ये दास जो थे अफ्रीका के पश्चिमी तट से लाए जाते थे, ठीक है। यह हबसी होते थे, काफी कटकादी इनकी काफी मजबूत होती थी, काफी लंबे होते थे, लंबे समय तक काम करने के लिए इनका उपयोग किया जाता था। ये मनुष्य ही थे लेकिन इनके साथ काफी ही अमानवीय व्यवहार किया जाता था, ठीक है। तो यहाँ पे यूरोपियन शक्तियां को जब अपने बागों में जब काम करवाना था, बागान में जब काम करवाना था, स्पेशली जब खेती के कार्य करना था, तो उसके लिए किसका प्रयोग करते थे? दास का प्रयोग करते थे। दासों की खरीद बिक्री बड़े पैमाने पे होती थी, ठीक है। हालांकि आगे चल के दास के व्यापार को बंद कर दिया गया। और दास जो थे कहाँ से? पश्चिमी अफ्रीका के तट से लाए जाते, जहाज में भर भर को, ठीक है, जानवर की तरह इनको रखा जाता। तीन तीन महीने तक जहाज जो थी समुद्र में होती थी, ठीक है। इनको मतलब एक छोटे से कमरे में इनको भर दिया जाता था जहाज के अंदर, और फिर मतलब लाया जाता था। और इनकी ना आदमी के हिसाब से इनको नहीं खरीदा जाता था, जहाज के जहाज बोली लग जाती थी, जहाज पे है, ठीक है, जहाज पे ही इनकी बोली लग जाती थी, से इस जहाज का कितना कीमत होगा। तो इस प्रकार से चीज आगे चल के आप देखोगे दासों के लिए युद्ध भी होता है अमेरिका में, हम लोग पढ़ेंगे। और इस पृष्ठभूमि से पूरब के साथ व्यापार आगे बढ़ा। आरंभ में यूरोपीय बाजारों में मसालों की मांग अत्यधिक थी। यूरोप में मसालों की मांग होने का सबसे बड़ा कारण क्या था? यूरोप की जो वातावरण जो है से काफी अधिक ठंडा है, ठीक है। काफी समय तक क्या होता है, उसकी जो भूमि जो होती है बर्फ से ढकी रहती है, तो खेती होना पे वहां पे स्वाभाविक नहीं है। तो वहां पे लोग जो है से मुख्यतः जो है से मांस के ऊपर बहुत अधिक निर्भर है, ठीक है। अब मांस को तो ऐसे तो खा नहीं सकते हैं, मांस को, ठीक है, अगर पकाने के बाद अगर मसाला के साथ खाया जाए तो काफी वो होता है। तो मांस की वजह से मसालों की डिमांड जो थी काफी अधिक तक थी। उसमें से भी अगर बात करेंगे तो काली मिर्च का डिमांड जो था काफी अधिक था यूरोप में। रीजन क्या था, वहां के जो लोग जो थे वो क्या थे, अन्न के ऊपर डिपेंड ना होकर मांस के ऊपर ज्यादा ही डिपेंड है। हालांकि सत्रहवीं शताब्दी के अंत होते होते व्यापार में दूसरी वस्तुओं का भी महत्व बढ़ा। शुरू में तो जैसा बताया मसालों का था, लेकिन आगे चल के दूसरी वस्तुओं का भी काफी अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कपड़ा हो गया, रेशम हो गया, सोरा का महत्व तेजी से बढ़ा। सोरा को साल्ट पीटर कहते थे, बारूद समझ लीजिए, इससे मतलब ना बम बनाई जाती थी जिसका युद्ध में प्रयोग होता था। सप्तमी सप्ताह सोरा का व्यापार के लिए व्यापार व्यापार जो था बिहार में खूब होता था। और सोरा को लेकर ना बिहार में एक विद्रोह हुआ था जिसको नोनिया विद्रोह के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो बिहार में सोरा जनजाति, सॉरी सोरा के व्यापार करने वाला जनजाति जो थे नोनिया जनजाति था। तो इनसे लोग सोरा खरीदते थे, लेकिन जो मिडिल मैन जो थे, बिचौलिया जिनको कहते हैं, वो जाके ब्रिटिश को अधिक कीमत पे बेचते थे, इनको मतलब उपयुक्त कीमत नहीं देते थे। इसलिए बिहार में सोरा के लिए विद्रोह हुआ, लेकिन नोनिया विद्रोह के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो बिहार सोरा का, अफीम का, दोनों का सेंटर था।
सत्रहवीं शताब्दी के दूसरे दशक में अंग्रेजी और डच कंपनियों ने भारतीय वस्त्रों की मांग काफी बढ़ गई, ठीक है। तो भारतीय वस्त्र खूब मांगे जाते थे यूरोप में, ठीक है। भारतीय मलमल, ठीक है, भारतीय रेशम, भारतीय सूती कपड़ा का डिमांड खूब था। एशिया के दूसरे देशों में भारतीय कपड़ों की मांग बहुत थी। इसका उपयोग विनिमय वस्तु के रूप में भी किया जाता था। विनिमय वस्तु के रूप में मतलब कि भारतीय सूती वस्त्र के देकर उसके बदले में कुछ और ले लेना। उदाहरणता की बात करेंगे तो गुजरात, कोरोमंडल और बंगाल के सादे रंगे हुए कढ़ाई वाले विभिन्न प्रकार के कपड़ों का उत्पादन किया जाता था। भारतीय रेशम और मलमल मैंने बता ही दिया। मोटे और परिष्कृत दोनों प्रकार के यूरोप और साथ ही अफ्रीका और वेस्ट इंडीज के बाजारों में भी मतलब इनका मांग थी। आधिकारिक आंकड़ों के अनुसार 1614 में अंग्रेज कंपनी ने सूरत से 12,000 थान की मांग की थी, ठीक है। 1614 में अंग्रेज कंपनी ने सूरत से 12,000 कपड़े की थान की मांग की थी, ठीक है, एक रिपोर्ट है। और यही सोलह सौ चौसठ में कितना हो गया, 12,000 से 7,50,000 थान हो गया। आप बताइए कितना डिमांड मतलब बढ़ रहा है, ठीक है। इसकी मात्रा कंपनी के समस्त व्यापार का तिहत्तर प्रतिशत आकी गई, मतलब टोटल जो कंपनी का जो व्यापार जो था उसकी तिहत्तर प्रतिशत जो थी इन कपड़ों का व्यापार होता था। 1690 तक कुल मिलाकर कपड़े का हिस्सा तिरासी प्रतिशत पर पहुंच गया। इस समय यूरोप में उच्च वर्गों के बीच बंगाल के मलमल और कोरोमंडल के छींटेदार कपड़ों की मांग जो थी विशेष रूप से थी, ठीक है। मतलब इंग्लैंड के सब लोग इसको वो भी नहीं कंसिडर ही नहीं कर पाते थे, काफी महंगी होती थी। तो इंग्लैंड में रहने वाले जो उच्च क्लास, सॉरी यूरोप में रहने वाले उच्च क्लास के लोग जो थे, इलाइट क्लास जो कहते थे, उनके द्वारा मतलब यहाँ की कपड़ों की मांग जो थी बहुत अधिक होती थी, ठीक है। इस बढ़ते हुए आयात से अंग्रेजी उत्पादक घबरा गए। अब अंग्रेजी उत्पादक जो थे, जो कि इंग्लैंड इंग्लैंड में जो कपड़ा जो बेचते थे, वो काफी अधिक डर गए। से भाई साहब जब यहाँ पे जो कपड़ा जब भारत के ही कंपनी का, भारत के ही कपड़ा का डिमांड होगा तो हमारा क्या होगा। और उन्होंने भारतीय वस्त्रों को आयात पर प्रतिबंध लगाने के लिए राजनीतिक दबाव डाला। तो भाई साहब भारत से जो कपड़ा आ रहा है उस पर क्या करो, रोक लगाओ, दबाव लगाओ, नहीं तो हमारा इंडस्ट्री क्या हो जाएगा, पूरी तरीके से समाप्त हो गई। जिसके तहत सरकार ने सत्रह सौ, सत्रह सौ इक्कीस और सत्रह सौ पैंतीस में विभिन्न संरक्षणवादी विनियम पारित किए। इसके अतिरिक्त सत्रहवीं शताब्दी में यूरोपीय बाजार में कच्चे रेशम की भी मांग बढ़ी, ठीक है। तो वहां के जो व्यापारी जो थे, जो कि कपड़े के व्यापार करते थे, वो काफी अधिक घबरा गए, क्योंकि जो भारत से जो कपड़ों की मांग आ रही थी, ब्रिटिश ब्रिटेन में काफी अधिक उसकी डिमांड थी। तो उन्होंने क्या किया, राजनीतिक दबाव लगाना शुरू किया और संसद के द्वारा 1721, 1700 और 1735 में कुछ संरक्षणवादी कानून पारित किए गए, जिससे मतलब क्या था, ब्रिटिश कपड़ों का ब्रिटिश कपड़ों का मतलब क्या करना था, बढ़ावा देना था, भारतीय कपड़ों का आयात को मतलब प्रतिबंधित करना था, ठीक है, ध्यान में रखना। अब फ्रांसीसियों और अंग्रेजों द्वारा साल पीटर, साल पीटर का क्या कहते थे, सोरा कहते थे। अब दोनों के बीच में क्या होता था, मतभेद बढ़ रहा था। जब मतभेद बढ़ रहा था हथियार की मांग बढ़ेगी, तो सोरा का मांग होता था, क्योंकि इसका प्रयोग क्या होता था, किस लिए होता था, ध्यान में रखेंगे। तो मुख्यतः बारूद के रूप में इसका प्रयोग किया जाता था, विस्फोटक पदार्थ था ये।
और इसका सोरा का उपयोग होता था बारूद बनाने के में किया जाता था। इसकी बेहता बेतहाशा मांग बढ़ गई, खूब इसका डिमांड हुआ। इसके अतिरिक्त एक महत्वपूर्ण कच्चा माल होते हुए भी सोरा भारी वस्तु होने के कारण उसका उपयोग जहाजों को संतुलित करने के लिए भी किया जाता था। जहाज को भी संतुलित करने के लिए कहते थे। और सोरा का प्रमुख सेंटर कहाँ पे था? बिहार ही था। पटना सोरे के व्यापार के एक प्रमुख केंद्र के रूप में उभरा। ठीक है, कौन सी जाति यहाँ पे सोरा का व्यापार करती थी? मैंने अभी चर्चा लिया ना, कौन सी जाति थी?
ये जनजाति नोनिया।
नोनिया नोनिया
नोनिया जाति। ठीक है, नोनिया जाति थी। और ये क्या करते ब्रिटिश, ये ब्रिटेन जो थे नोनिया जाति से डायरेक्ट सोरा नहीं खरीदते थे। ठीक है, नोनिया जाति से बीच में कुछ लोग जो थे सोरा खरीदते थे, वो जाकर किसको बेचते थे? तो ब्रिटिश को बेचते थे। ठीक है, अब ये नोनिया जाति के लोग जो थे क्या करते थे, पांच रुपया में खरीदे, ब्रिटिश को जाकर चालीस रुपया में बेच दिए। तो इतना ज्यादा नहीं था, काफी अधिक प्रॉफिट होता था। तो बिचौलिया जो था नोनिया जाति के लोगों को सही कीमत नहीं देते थे, इसीलिए बिहार में कौन सा विद्रोह हुआ? तो नोनिया विद्रोह हुआ सेवेंटी हंड्रेड सेवेंटी में। कौन सा विद्रोह हुआ? तो नोनिया विद्रोह हुआ। ठीक है, उसी तरह आप देखोगे, उसी प्रकार आप देखेंगे नील की आयात भी एक अन्य वस्तु थी जिसका उपयोग कपड़ों को मतलब क्या होता था, रंगने के लिए किया जाता था। ठीक है, ध्यान में रखना है, क्योंकि यह यूरोप में नीले रंग के लिए प्रयोग होने वाला परंपरागत पौधे की पत्तियों की तुलना में सस्ता एवं प्रयोग करने में क्या था, आसान था। इसको आप ध्यान में रखेंगे। तो इसका नील का उपयोग जो था, था ध्यान में रखेंगे क्या होता था, कपड़ों के रंगने में होता था। इसके लिए भी आप देखोगे बिहार में चंपारण जो था नील की खेती के लिए प्रसिद्ध था, बंगाल में नील की खेती के लिए प्रसिद्ध था। और नील विद्रोह कहाँ पे हुआ तो बता सकते हो? नील विद्रोह
बंगाल में बंगाल में हुआ था सर।
चंपारण में हुआ था सर। उन्नीस सत्रह में।
हाँ, चंपारण कोई नहीं करेगा, ठीक है, बंगाल में हुआ था और नदिया जिले में
अठारह सौ हाँ जिस पर ये जो बंकिम चंद्र चटर्जी पर जो
अठारह सौ उनसठ, अठारह सौ उनसठ, ठीक है।
ये लेख भी
बंकिम चटर्जी नहीं, दीनबंधु मित्र नील दर्पण में।
हाँ दीन बंधु में जी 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 हाँ नीलदर्पण।
बंक, बंकिम चटर्जी हो जाएगा आनंद मठ में, ठीक है। सन्यासी विद्रोह के बारे में चर्चा है। मैंने तीन कठिया प्रणाली नहीं पूछा आपसे, ठीक है, नील विद्रोह पूछा है, ठीक है। अठारह सौ उनसठ होगा, बंगाल के नदिया जिला, ठीक है। दिगंबर विश्वास और विष्णु विश्वास, ठीक है, इसका नाम ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पे तो जो था ये आपका कॉन्सेप्ट था, किस प्रकार से ट्रेड ग्रोथ किया, ठीक है, किस प्रकार से उनकी मांग बढ़ी, यूरोप में क्या क्या चीज की मांग होती थी, भारत से वो चीजें कैसी पूरी की जाती थी, ठीक है। अब जैसे थोड़ा सा और पढ़ा देता हूँ आज, ठीक है, कितने बहुत ज्यादा है क्या। अब यहाँ पे देखेंगे, अब देखेंगे जितनी भी ब्रिट, जितनी भी यूरोपियन कंपनियां आई उसमें से कोई टीक नहीं पाई। टिकी तो अंतिम तक कौन टिकी? अंग्रेज ही टिके। तो क्या कारण जो था, सो अन्य यूरोपीय शक्तियों की तुलना में अंग्रेज जो थे वह सफल हो गए। अन्य यूरोपीय शक्तियां जो थी सफल न हुई, उनके सफल होने के पीछे कारण क्या था उसके बारे में हम लोग देखेंगे।
तो सभी यूरोपीय राष्ट्रों जो नवीन समुद्री मार्ग की खोज के पश्चात भारत के व्यापारी तौर पर आए, व्यापारी के तौर पर आए, सभी यूरोपीय राष्ट्र जो नवीन समुद्र मार्ग की खोज के पश्चात भारत में व्यापारी के तौर पर, जितने भी यूरोपियन कंपनियां थे, कोई आया था ऐसा नहीं भारत में जाते ही क्या करेंगे, भारत को हथिया लेंगे, ऐसा तो किसी के प्लान नहीं था। सबका प्लान क्या था, ट्रेड ही था। लेकिन इन सब में आप देखोगे इंग्लैंड 18वीं शताब्दी के अंत तक सर्वाधिक शक्तिशाली एवं सफल राष्ट्र के रूप में उभरा। अन्य यूरोपीय शक्तियां में पुर्तगाल, नीदरलैंड, नीदरलैंड को क्या बोलते थे, डच बोलते थे। क्या बोलते थे नीदरलैंड को, क्या बोलते थे, डच बोलते थे। हॉलैंड बोलते हैं, ठीक है, इसे भी आप ध्यान में रखोगे। फ्रांस एवं डेनमार्क के विरुद्ध अंग्रेजों की सफलता सामान्यतः विश्व में और विशेष रूप से भारत के लिए उत्तरदायी मुख्य कारण निम्न है। क्या कारण थे उनके बारे में देखेंगे। इनमें से कौन सी यूरोपीय कंपनियां ब्रिटिश कंपनी को अपनी सारी संपत्ति बेचकर चली गई थी?
डेनिस।
कौन सी?
डेंस डेंस ही था।
एक ही आदमी, एक ही आदमी को पता है।
अठारह सौ चौवन में डेंस बेच के चला गया।
हम्म और बेदरा के युद्ध में कौन सी शक्ति, यूरोपियन शक्तियां ब्रिटिश से पराजित हुई थी?
डच।
पुर्तगाली।
डच, ठीक है।
बेदरा के युद्ध में डच।
अब बांडीबस के युद्ध में कौन सी पराजित हुई थी? बांडीबस के युद्ध में
फ्रांसीसी।
फ्रांस। फ्रांस।
फ्रांसीसी, ठीक है, ध्यान रखिए, ये, ये सारी चीजें जो है ना काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। आप देखेंगे सबसे बड़ा रीजन जो है से ईस्ट इंडिया कंपनी की संरचना और प्रकृति में छिपी हुई है। माइक बंद कीजिए। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी इंग्लैंड में विभिन्न प्रतिस्पर्धी कंपनियों को मिलाकर बनी थी। जैसे इंग्लैंड में जो उस समय व्यापारी कंपनियां जो थी उसमें से कुछ कंपनियां आपस में मिली और उन्होंने एक कंपनी बनाया जिसका बना ईस्ट इंडिया कंपनी। ये निदेशक मंडल के द्वारा क्या होता था, नियंत्रित होता था, ठीक है। निदेशक मंडल जो थे, डायरेक्टर जो थे, उनके द्वारा क्या होता था, नियंत्रित होता है। और जिनके सदस्य वार्षिक रूप से चुने जाते थे। जैसे मान लीजिए ईस्ट इंडिया कंपनी में अगर मान लो कि 20 कंपनी अगर इन्वॉल्व है जिसका नाम A B C D E F है, तो हो सकता है कभी ए कंपनी का कोई डायरेक्टर बन जाए, कभी बी कंपनी का बन जाए, कभी सी कंपनी का बन जाए, कभी डी कंपनी का बन जाए, इस तरीके से थी। और कंपनी के शेयर धारकों का इस पर अत्यधिक प्रभाव था। और कंपनी के जो थे शेयर धारक थे, शेयर खरीदते थे, ईस्ट इंडिया कंपनी के शेयर खरीदेंगे और ईस्ट इंडिया कंपनी का शेयर खरीदने वाले उस समय आई थिंक 15% उनको फिक्स मिलता था, पता है, मतलब समझिए कि एक बार अगर कोई डाल दिया तो 15% तक के लाभ उसको उस समय मिल जाता था, जो कि अभी भी बहुत ही ज्यादा, बहुत ही हाई है। तो इनका शेयर धारक जो थे काफी संख्या में थे, क्योंकि शेयरों की खरीद के माध्यम से मतों को खरीदा एवं बेचा जा सकता था। फ्रांस एवं पुर्तगाल की व्यापारिक कंपनियां व्यापक रूप से राज्य के स्वामित्व थी, कई तरीके से इनकी प्रकृति सामंतवादी थी। और ये जो फ्रांस और पुर्तगाल की जो कंपनी जो थी ये सरकारी कंपनी थी, और ये जो थी प्राइवेट कंपनी थी। तो समझ रहे हैं सरकारी तौर तरीका से किस प्रकार से काम होता है।
जब ईस्ट इंडिया कंपनी को जब निर्णय जब लेनी पड़ती थी तो इनके मार्ग में कोई बाधक नहीं होते थे, बहुत सारे निर्णय अपने स्वेच्छा स्वेच्छा से ही लेते थे, सरकार से बहुत अधिक इनके ऊपर दबाव नहीं होता था। जबकि फ्रांस एवं पुर्तगाल की अगर सेना में संख्या वृद्धि करनी, हथियार बढ़ाना, किसी का युद्ध करना है, कुछ निर्णय लेना है, तो इनको बहुत अधिक मतलब क्या था, इनके ऊपर दबाव था, मतलब स्वेच्छाकारी संस्था ये नहीं थी, ठीक है। लेट लतीफी बहुत ज्यादा थी, ठीक है, ब्यूरोक्रेट काफी था इसमें, तो इस वजह से कंपनियां के असफल होने में एक सबसे बड़ा कारण था इनकी संरचना एवं प्रकृति, ठीक है। क्योंकि फ्रांस एवं पुर्तगाली कंपनियां किस प्रकार की कंपनी थी, राज्य के स्वामित्वाधीन थी, मतलब सरकारी कंपनियां थी। फ्रांसीसी कंपनी में राजा के 60% से अधिक शेयर होते थे, मतलब समझ रहे हैं, राजा के ही 60% से अधिक शेयर है, जबकि ईस्ट इंडिया कंपनी में किसी भी प्रकार की वहां के राजा का कोई शेयर नहीं होता था, लोगों का शेयर होता था। और राजा के द्वारा शेयर धारकों में से दो निदेशक को मनोनीत किया जाता था। वहां पे निदेशक किसे बनाए जाते थे, वहां पे निदेशक किसे बनाए जाते थे, वहां पे निदेशक उनको बनाए जाते थे जो कि कंपनियों के ही अधीन होते थे, ठीक है। और यहाँ पे राजा के द्वारा निदेशक को मनोनीत किया जाता था, जो सरकार द्वारा नियुक्त दो उच्चायुक्तों का निर्णय करते थे। शेयरधारक कंपनी की उन्नति एवं समृद्धि में बेहद कम रुचि लेते थे, उनको कोई मतलब ही नहीं था। नहीं, सरकार में देखते हैं ना, वह काम करे या नहीं करे, पैसा तो मिल ही रहा है ना, क्या जरूरत है, ठीक है। प्राइवेट में एक दिन नहीं करोगे दूसरा दिन निकाल देगा, ठीक है। तो उनको ज्यादा रुचि नहीं थी, क्योंकि सरकार शेयरधारकों का लाभांश प्रदान करने की बेचन देती थी, मतलब जो उनका जो डिविडेंड जो था ना भाई साहब, तुमको पांच परसेंट देंगे ही देंगे, कंपनी डूब जाए, कंपनी फ्लॉप हो जाए, कोई मतलब नहीं है, ठीक है, समझ आए ना। सरकारी कंपनी डूब जाए, कुछ भी हो जाए, क्या मतलब बनता है, जो सैलरी जो रहा था वो तो मिलता ही है ना, ठीक है। प्राइवेट कंपनी आज अगर लॉस में जा रही है, ठीक है, बोले कि भाई साहब देखो कंपनी लॉस में जा रही है, आपके सैलरी को कट डाउन कट डाउन किया जाता है बीस परसेंट, आप बोलोगे नहीं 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 हम नहीं कर, ठीक है तो छोड़ दीजिए। सरकार कभी ये नहीं कहती कि आपकी सैलरी को बीस से पच्चीस परसेंट कम करेंगे, ठीक है। ये सरकारी कंपनी थी, शेयर धारकों को, ठीक है, क्या मिलता था, लाभांश प्रदान करने का वचन देती थी सरकार से, आपको इतना परसेंट आपको मिलेगा ही, ठीक है। शेयरधारकों की रुचि के अभाव में सत्रह सौ पच्चीस पैंसठ के बीच शेयरधारकों की कोई बैठक ही नहीं हुई, ठीक है, आराम से रहते था, पैसा आ रहा है, क्या दिक्कत है। और साधारण तौर पे कंपनी को राज्य का एक विभाग के तौर पे प्रबंधित कर दिया गया, ठीक है, company just a department of state, ठीक है, कोई बैठक उठक नहीं होता था, कोई योजना नहीं बनती थी, इस वजह से मतलब क्या हुई, फ्रांसीसी कंपनी डूब गई, ठीक है, क्योंकि इनके संरचना में ही दोष था, ठीक है।
अब आते हैं नौसैन्य सर्वोच्चता, नौसेना नेवल, ठीक है। नेवल जो थी ब्रिटिश का मतलब क्या था, काफी बढ़िया थी। ब्रिटेन की शाही नौसेना न केवल आकार में सबसे बड़ी थी, अपितु अपने समय की सबसे उन्नत नौसेना भी थी। स्पेन के अमरडा और ट्रफ, ट्रफलगर में फ्रांसीसी पे मिली जीत ने यूरोपीय नौसेना को शक्तियों में शाही नौसेना रॉयल नेवल को सबसे ऊंचा स्थान प्रदान दिया था, ठीक है। तो स्पेन के अरमडा और ट्रफलगर में फ्रांसीसी पे जो जीत जो मिली थी ब्रिटेन को, इसमें शाही नौसेना की काफी अधिक भूमिका थी। शाही नौसेना की बात करें तो रॉयल ब्रिटिश नेवी, ठीक है, समझ रहे हैं ना, तो इसको शाही नौसेना कहते थे। भारत में भी ब्रिटेन नौसेना बेड़ों के तीव्र एवं सशक्त परिचालन के कारण पुर्तगाली एवं फ्रांसीसी नौसेना को पराजित करने में सफल रहा। अंग्रेजों ने पुर्तगालियों के दक्ष नौसेना के महत्व को समझा एवं सीखा और अपने जहाजी बेड़ों को औद्योगिकरण के रूप में बेहतर बनाया, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये शुरू में तो पुर्तगाली का काफी अच्छा था, लेकिन बाद में जाके ब्रिटिश ने क्या किया, काफी बढ़िया अपना बना लिया था। ये भी एक कारण था क्योंकि इनको काफी लाभ मिली। अब आते हैं औद्योगिक क्रांति। अब देखिए अन्य देशों से औद्योगिक क्रांति की शुरुआत नहीं होती है। औद्योगिक क्रांति का शुरुआत मुख्यतः कहाँ से होती है, इंग्लैंड से होती है, ठीक है। कोई फिक्स डेट नहीं औद्योगिक क्रांति की शुरुआत होने, अठारहवीं शताब्दी ऐसे लिखते हैं। तो इंग्लैंड में सूत कटाई, भाप इंजन, मशीन करघा जैसी कई अन्य नवीन मशीनों की खोज हुई। अब सूत कटाई के काम जो था इसको स्पिनिंग जेनिंग नाम का एक मशीन करते हैं, आप लोगों ने पढ़ा होगा। भाप इंजन का खोज जेम्स वाटसन ने कर दिया था, ठीक है। ये सारे के सारे मशीन जो थे ये कई इंसानों का काम बहुत ही तेजी से या काफी तीव्र तरीके से करते थे, ठीक है। और इन मशीनों पे कपड़ा, धातुकर्म, भाप इंजन एवं कृषि के क्षेत्र में उत्पादन में अत्यधिक सुधार हुआ। बाद में औद्योगिक क्रांति अन्य यूरोपीय राष्ट्रों तक पहुंच गई, से इंग्लैंड को अपना आधिपत्य नेतृत्व बनाए रखने में मदद की। काफी लेट पहुंची, पचास साल सौ साल के बाद पहुंचा, तब तक तो इंग्लैंड जो था काफी अधिक आगे निकल चुका था। हाँ, इंग्लैंड में औद्योगिक क्रांति का सक्सेस होने का सबसे बड़ा रीजन था उनका ईस्ट इंडीज देशों पर अधिकार। वहां से उनको पर्याप्त मात्रा में क्या मिलती थी, कच्चे माल मिलते थे। और जिस माल को क्या करता था ये प्रोसेस करके और भारत के बाजारों में बेचता था। समझ, जैसे भारत के बाजार से ये कपड़ा खर-, सूती वस्त्र, सूती ले, अ, क्या बोल, कॉटन ले जाता था, उसका वस्त्र बनाकर फिर भारतीय बाजारों में ही बेचता था। उसके बाद सैन्य कौशल और अनुशासन की बात करेंगे तो ब्रिटिश सेना की बात बहुत ही अनुशासित थी। अठारह सौ सत्तावन की लड़ाई में ब्रिटिश सेना के विजयी होने का सबसे बड़ा रीजन जो था उनका अनुशासन।
ब्रिटेन के सिपाही अत्यधिक अनुशासित और सुप्रशिक्षित थे। ब्रिटिश कमांडर रणनीतिकार थे जो युद्ध क्षेत्र में नवीन तरीके अपनाते थे। प्रौद्योगिकी उन्नति से सेना को अधिक सुसज्जित किया। इन सब कारकों से संयुक्त रूप से मिलकर छोटी अंग्रेजी सेना को बड़ी सेनाओं को पराजित करने को भी सक्षम बनाया। समय समय पे क्या करते थे, हथियारों को अपग्रेड करते रहते थे। जैसे आप देखोगे अठारह के विद्रोह का सबसे बड़ा एक कारण ये था कि ब्राउन बेस जो राइफल था उसके जगह पे न्यू इनफील्ड राइफल को लाया गया। ब्राउन बेस राइफल को ना एक गोली चलाने के बाद फिर एक दूसरा गोली डालना पड़ता था उसमें, ठीक है, काफी दिक्कत होती थी। थोड़ा सा इनफील्ड जो था, नया वाला राइफल जो था, क्या था, काफी बढ़िया था। तो ये अपने सेना में भी क्या कर, हथियारों को भी अपग्रेड करते रहते थे। इनके जो रणनीतिकार थे जो कि मतलब क्या बनाते थे, तरीके बनाते थे लड़ाई के, वो भी मैदान में उतरते थे। शुरू में इनको क्लाइव मिल गया, शुरू में इनको वेलेजली मिल गया, तो ये सब मिले। इन्होंने मतलब क्या किया, काफी बेहतरीन ढंग से मतलब क्या किया, ब्रिटिश सेना को सुसज्जित किया, उनके लिए प्लान तैयार किया, ठीक है। दूसरी बात की बात करेंगे, इंग्लैंड में अस्थायी सरकार, यहाँ पे सरकार जल्दी नहीं बदलती थी, ठीक है, मतलब एक एक राजा जो होते थे काफी लंबे लंबे समय तक थे। अभी जो आपकी रानी जो थी वह आई थिंक 52 में बनी थी, 1952 में, इधर कारी मरी है, लगभग 50 वर्षों से भी ज्यादा समय तक वो रही, अड़तालीस बीस अड़सठ, sixty five sixty eight years के आसपास वो रही। तो इतने लंबे समय पे रहते थे। बाकी दूसरे जगह पे क्या होती थी, सरकारें बदलती रहती थी। फ्रांस में नेपोलियन का उत्कर्ष हुआ, और नेपोलियन ने क्या किया वहां पे, मतलब काफी अधिक वो किया। अब फ्रांस में देखोगे तो आप उस समय, जिस समय यहाँ पे फ्रांसीसी कंपनी को काफी आगे जाना चाहिए था, वहां पे देखेगा वहां पे काफी अधिक दिक्कतें चल रही थी। आगे चलकर फ्रेंच रेवोल्यूशन भी आपको होता है। तो 1688 की गौरवमयी क्रांति, ठीक है, गौरवमयी क्रांति को इंग्लिश में बहुत अच्छा नाम बोलते हैं इनको यार, ठीक है। गौरवमयी क्रांति जो थी 1688 में, ठीक है, ध्यान रखिए, पूछता है एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये अपवाद था, क्या बोलते हैं इसको इंग्लिश में, भूल गया,
Sir sir glorious revolution.
हाँ, ग्लोरियस रेवोल्यूशन कहा जाता है। ये 1688 में हुआ था, उसके बाद कोई क्रांति नहीं होती है। ब्रिटेन में दक्ष राजशाही राजतंत्र के साथ अस्थायी सरकार बनी रही। फ्रांस जैसे अन्य यूरोपियन राष्ट्रों में 1789 में हिंसक क्रांति हुई, ठीक है। 1789 में फ्रेंच रेवोल्यूशन बोलते हैं ना, ये हिंसक थी, राजा को ही मार दिया गया, ठीक है, बुलेटिन जैसे हथियार वगैरह का यूज किया गया। राजा को आई थिंक 1791 में आई थिंक राजा को ही फांसी पे लटका दिया गया था, उस समय लुई लुई सिक्सटीन था। उसके बाद नेपोलियन आया, नेपोलियन ने पूरे यूरोप को तहस नहस कर दिया। 1815 में नेपोलियन की पराजय ने फ्रांस की स्थिति को महत्वपूर्ण रूप से प्रभावित किया। इटली 1861 के उत्तरार्ध में एक राष्ट्र के तौर पर एकीकृत हुआ।
यूनिफिकेशन ऑफ इटली की बात करेंगे तो 1861 के बाद होता है, 1870 में आई थिंक होता है। उसके बाद जर्मनी का भी आप देखोगे यूनिफिकेशन होता है 1871 में होता है। तो इस समय यूरोप जो था काफी मतलब डगमाडोल स्थिति में चल रहा था। सत्रहवीं शताब्दी में डच एवं स्पेन 80 वर्ष तक युद्ध में संलग्न रहे, ठीक है। ये डच और स्पेन जो था 80 साल तक युद्ध आपस में लड़ते रहे, ऐसा नहीं कंटिन्यूअस चल रहा था, तो चलता था फिर बंद हो जाता था, चलता था फिर, इस तरीके से थी, ठीक है। डच ईस्ट इंडिया कंपनी 1800 में दिवालियापन से प्रभावित को अपने अधिकार क्षेत्र ब्रिटेन को बेचने और एशिया छोड़ने पर भी बाध्य होना पड़ा। डच इंडिया कंपनी नहीं होगा, डच डेनिश, ठीक है, यहाँ पे मिस्टेक, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया, पूरी तरीके से दिवालिया होकर बेच के चले गए। तो मुख्यतः आप देखोगे अस्थायी सरकार भी काफी अधिक इंपॉर्टेंट रोल करती है। अब धर्म के प्रति न्यून उत्साह, ठीक है, मतलब ब्रिटिश कंपनियां जो थी ना वो व्यापार करती थी, ठीक है, धर्म का ज्यादा प्रचार नहीं करती थी। जबकि ब्रिटेन का स्पेन पुर्तगाल में डच के पैसा ईसाइयत के प्रसार में कम रुझान था, ये व्यापार करना जानती थी, फर्क नहीं पड़ता कि इनके साथ हम व्यापार करें, मुस्लिम में कोई फर्क नहीं, व्यापार होना चाहिए, ठीक है। बाकी जो शक्तियां जो आई वो व्यापार कम करती थी और मिशनरी कार्यों में ज्यादा इन्वॉल्व थी, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्या हुआ, ब्रिटेन को मतलब एक एज देकर चला जाता है, ठीक है। अब आते हैं देखेंगे ऋण का बाजार का उपयोग। ब्रिटेन की अन्य यूरोपीय शक्तियों की अपेक्षा सफलता प्राप्ति के पीछे युद्धों का वित्तीयन के लिए ऋण बाजार का उपयोग करना भी एक बड़ा कारण था। सरकारी ऋण पत्रों को पूंजी बाजार में इस वचन के साथ बेचने की फ्रांस व स्पेन जैसी प्रतिद्वंदी देशों को ब्रिटेन द्वारा पराजित करने पर इच्छा प्रतिफल प्रदान किया जाएगा के लिए विश्व का प्रथम केंद्रीय बैंक, बैंक ऑफ इंग्लैंड की स्थापना की गई, ठीक है। बॉन्ड जारी करती थी, सॉवरेन बॉन्ड जारी होती थी, ठीक है। और इनसे क्या होता था, मार्केट से ये लोग पैसे उठा लेते थे, और जब ऐसे पैसा सब मार्केट से जब इनके कंपनी में आता था, जब ये प्रॉफिटेबल होते थे, लोग भी प्रॉफिटेबल होते थे, और ये अन्य यूरोपियन कंपनियां ऐसे काम नहीं करती थी। इस प्रकार ब्रिटेन अपने प्रतिद्वंदी की अपेक्षा सेना पर अत्यधिक व्यय कर सका। ब्रिटेन का प्रतिद्वंदी फ्रांस अंग्रेज द्वारा सेना के व्यय को तालमेल नहीं बैठा पाएगा, ठीक है। आप देखेंगे जैसे कि क्या नाम था इनका, डुप्ले वगैरह जो था उसने सैलरी भी काफी कम कर दी थी, जबकि इनके ब्रिटिश सेना में सैलरी ठीक ठाक थी, अच्छी खासी पैसा इनको मिलते थे, तो सेना भी बहुत अच्छे तरीके से कार्य करती थी। और 1694 और 1812 के बीच, ठीक है, प्रथम राजतंत्र के अंतर्गत और फिर क्रांतिकारी सरकारें के अधीन तथा अंत में नेपोलियन बोनापार्ट के नेतृत्व में अनेक प्रचलित अप्रचलित धन जुटाने के तरीकों से फ्रांस जो था दिवालियापन हो गया था, ट्रेड पूरी तरीके से उनकी समाप्त हो गई थी, ठीक है।
अब यहाँ पे कुछ विचार वगैरह दे रखे हैं, इसको आप लोग पढ़ लेना, तो चैप्टर आई थिंक हो जाएगी आपकी समाप्त, ठीक है। तो मैं विचार नहीं पढ़ाता हूँ, और कल के क्लास में क्या करूँगा ना, ये विचार भी पढ़ा ही दूंगा, और कुछ मतलब यहाँ पे रिवीजन जो होगा ना, एक क्लास और इसको लगेगा तब जाके समाप्त होगा, या फिर चाहो तो आप इसका रिवीजन का ना, ये सब नोट्स के श्रेणी में आएंगे, तो आप चाहो तो इसको एक नोट्स के तौर पे बना सकते हो, ठीक है। ये मेंस में ये पॉइंट लिखने में बहुत काम आते हैं, नीचे का जो दिया हुआ है ना, ये सब जो है मैं बता दे रहा हूँ, मेंस के लिए काफी अधिक इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। जैसे फ्रांसीसी असफलता के कारण क्या है, ठीक है, सीधा सीधा सात से आठ नंबर के प्रश्न में पूछ लिया जाता है, ठीक है, है ना। उसके बाद बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे एक प्रश्न है, हम्म, सर्वोच्चता के लिए आंग्ल फ्रांसीसी संघर्ष किस प्रकार से हुए थे, इस पॉइंट को आप चाहो तो डाल सकते हो, ठीक है। फ्रांसीसी कंपनी की स्थापना कब हुई थी, तो लुई फोर्टीन के शासनकाल में हुई थी, 1664 में हुई थी, और उसका मंत्री का नाम क्या था, कोलबर्ट था, उसने किया था, ठीक है। ध्यान में तो ये सारे ना आपके फैक्ट क्लियर होंगे, तो इसको सब कोशिश करना आप लोग पढ़ जाने का, ठीक है। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना महारानी एलिजाबेथ प्रथम के चार्टर के द्वारा 1600 ईस्वी में होती है। इसके नाम क्या रखा है, the governor and company merchant of London trading into the East Indies, इतना बड़ा नाम था, ठीक है, समझ रहे हैं ना। और थॉमस वेस्ट की बात करेंगे, 1612 में कौन से युद्ध में था ये, कौन सा युद्ध में था थॉमस वेस्ट, हम्म
सर स्वाली का युद्ध था ना?
भूल गए, सवाली का युद्ध कहाँ पे हुआ था ये, सूरत के पास में हुआ था, ठीक है।
सवाल है यहाँ पर।
पुर्तगाली के बारे में दिया हुआ, वास्तविक संस्थापक कभी पूछेगा तो अल्फांसो दी अल्बुकर्क होते हैं, ठीक है, ठीक है, इसको आपको ध्यान में रखना। उसके बाद आएंगे कौन सा है, अ, अ, अल्मेडा आते हैं, उसके बाद अल्बुकर्क आते हैं, ठीक है। अ, ध्यान रखिएगा, ये अल्बुकर्क ने क्या किया था, गो, गोवा को हासिल किया था बीजापुर के सुल्तान से, और कब हासिल किया था गोवा को अल्बुकर्क ने,
पंद्रह सौ दस में सर।
बहुत अच्छे बच्चे, कब आया था, 1510 में हुआ था। और गोवा को राजधानी कब बना दिया गया था, क्या बताएंगे,
पंद्रह सौ तीस में नूना द कुन्हा के शासनकाल में।
तो 1530 में। वेरी गुड, बहुत अच्छा। कौन था उस समय वाइस गवर्नर कौन था,
नूना द कुन्हा।
हाँ नीनो दी कुन्हा, ठीक है, बहुत सुंदर, ठीक है। तो ये सब फैक्ट है, याद करने की चीज है, आप इसे याद करोगे, ठीक है।
ये चटगांव पोर्ट था, अभी भी इंपॉर्टेंट है, बांग्लादेश में पता है। केनूर की बात करेंगे तो 1501 में यहाँ पे वास्को डी गामा ने फैक्ट्री खोली थी, मालाबार तट पे था। चाउल की बात करें तो महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है। पौंडीचेरी की बात करें फ्रांसीसी शक्ति का केंद्र था, कोरोमंडल पे था। श्रीरामपुर की बात करें डेनिश कंपनी की यहाँ पे फैक्ट्री स्थापित की गई थी, बंगाल में पड़ता था। तैंकोबर की बात करेंगे तो ये तमिलनाडु में था, डेनिश कंपनी ने यहाँ पे फैक्ट्री स्थापित करी थी। सूती नाटा, कालीकाटा, गोविंदपुर की बात की, ये है तीनों शहर को जोड़कर, ठीक है, कलकत्ता शहर का निर्माण करवाया गया था, ठीक है। इसमें किसका योगदान था? तो जॉब चार्नो का योगदान था। कलकत्ता छोटा छोटा गांव को, सूतानाटी, कालीकाता, गोविंदपुर, ये सब गांव था, सबको मिलाकर क्या बना दिए? तो कलकत्ता हमने बना दिया, ठीक है। आप इसे ध्यान में रखेंगे। हरिहरपुर की बात के उड़ीसा में स्थित था, ठीक है। अंग्रेजों की अपना, अंग्रेजों ने अपनी फैक्ट्री यहाँ पर स्थापित की थी। सवाली की बात करेंगे तो थॉमस वेस्ट ने यहाँ पे पुर्तगालियों को पराजित किया था 1612 में, ठीक है, ये सूरत के पास में पड़ता है। बेदरा की बात करेंगे तो यहाँ पे अंग्रेज ने, ठीक है, फ्रांसीसियों को पराजित किया था 1715 में, यहाँ पे फ्रांसीसी कंपनी एक तरह से समाप्त हो गई थी। ये सिद्रास का ध्यान रखें, डचों का केंद्र था, मद्रास में पड़ता था। ये ये बात करेंगे पुलिकट की बात करेंगे तो तमिलनाडु में स्थित है, ठीक है, डचों का प्रमुख बंदरगाह हुआ था। सैन थोमे की बात करेंगे तो सैन थोमे का युद्ध भी था, ठीक है, पुर्तगालियों का एकमात्र क्षेत्र था ये। गोवा की बात करेंगे पुर्तगालियों का प्रमुख केंद्र था, आगे भी रहा, ये 1961 तक गोवा यहाँ पे चिपके हुए रहे, तो ऑपरेशन विजय चलाना पड़ा था। कोच्चि की बात करें केरल में स्थित था, पुर्तगालियों का आरंभिक राजधानी कोच्चि ही हुआ करती थी। कालीकट की बात करेंगे तो केरल में मालाबार तट पे बंदरगाह था, वास्को डी गामा सत्रह सौ अंठानवे को यहाँ पे पहुंचा था, ठीक है। अब यहाँ पे कुछ नाम है, ठीक है। गैरोल आंगियर की बात करेंगे तो जेराल्ड आंगियर कहीं कहीं पे दिया रहता है, ये बम्बई का वास्तविक अंग्रेज संस्थापक, फाउंडर माना जाता है, ठीक है। ये फ्रांसीसी शहर, फ्रांसीसी था ये फ्रैंको कैरो, ये आपका ना इसका फाउंडर माना जाता है। क्या नाम है इसका यार? पौंडीचेरी का फाउंडर भी माना जाता है। जॉन शर्मन की बात करें काफी अधिक इंपॉर्टेंट है। जब ये 1717 में जब मुगल सम्राट फर्रुख सियर के दरबार में जब पहुंचा था तो वहां पे क्या था ना, ये जो शिष्टमंडल जो था, एक ग्रुपिंग जो था, वहां पे इसका ये नेतृत्व कर रहा था। यहाँ बीपीएससी ने प्रश्न पूछा है, ठीक है। और यहीं पे 1717 में क्या होता है ना, मैग्ना कार्टा दे दी जाती है, ठीक है, फर्रुख सियर के द्वारा, ठीक है। इसी में फर्रुख सियर जो था एक बीमारी से बीमार था, इसी में एक डॉक्टर था, आई थिंक उसका नाम मिडल्टन था, जिसने याद याद मतलब इलाज करवाया, इलाज किया था फर्रुख सियर का। फादर मॉन्सरेट की बात करें, मुगल दरबार में आने वाला प्रथम पुर्तगाली शिष्टमंडल का अध्यक्ष था, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अकबर के समय में आया था फादर मॉन्सरेट। अब बिल्कुल भीमाजी भीमाजी पारिक की बात करेंगे तो ये मध्यस्थ था, मिडिल मैन था, क्योंकि अंग्रेज जो थे डायरेक्ट भारतीय से व्यापार नहीं करते थे, बड़े बड़े लोगों को मिडिल मैन की तरह रखते थे। भारत में प्रिंटिंग प्रेस के प्रसार के हेतु जाना जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है भीमाजी पारिक।
ठीक है, शोभा सिंह की बात करेंगे तो ध्यान रखिएगा, वर्धमान का जमींदार था कोलकाता में, जिसने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह किया था 1690 में। अंग्रेज जब गांव को जब मिला रहे थे ना, उनको कलकत्ता का रूप दे रहे थे, तो शोभा सिंह ने विद्रोह किया था। फ्रांसिस डे की बात करें, मद्रास के प्रसिद्ध अंग्रेज संस्थापक थे, ठीक है, फ्रांसिस डे, ठीक है, मद्रास शहर के बनाने में भी इनका योगदान जाता है, ठीक है। फ्रैंको मार्टिन की बात करेंगे, पौंडीचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर था, ठीक है, ये सब आपको ध्यान, हाँ ठीक है। फर्रुखसियर की बात, मुगल सम्राट जिसने अंग्रेजी व्यापारी कंपनी को 1717 में फरमान दे दिया, जिसको मैग्ना कार्टा के नाम से भी जानते हैं। जॉन चाइल्ड काफी अधिक इंपॉर्टेंट था, ठीक है, इसने क्या किया था ना, इसे औरंगजेब से दुश्मनी ले ली थी, तो औरंगजेब ने ना शाइस्ता खान के नेतृत्व में एक बड़ी सेना भेज दिया था हुगली नदी के तट पे, आई थिंक हुगली था ना, नहीं पश्चिमी तट पे था, सॉरी, ठीक है, जहां पे बाद में जॉन चाइल्ड ने मतलब क्या किया था, सर झुकाकर औरंगजेब से माफी भी मांगी थी। कलकत्ता का फोर्ट विलियम का प्रथम संस्था मतलब प्रशासक जो था चार्ल्स आयर था, नाम इंपॉर्टेंट है, इस सबको आपको रिमाइंड करना पड़ेगा, ठीक है। थॉमस रो की बात करेंगे तो जेम्स प्रथम का दूत था, ध्यान में रखेंगे, 1615-16 के आसपास, 1615 में, ठीक है, किसके दरबार में आया था, किसके दरबार में आया था, जहांगीर के दरबार में। जॉब चार्नो की बात करेंगे तो कलकत्ता का अंग्रेज संस्थापक था। थॉमस वेस्ट के बारे में बता ही दिया। कैप्टन हॉकिंस की बात करेंगे तो जहांगीर के दरबार में 1609 में आया था। हाँ, जॉन मिल्डन हॉल की बात करेंगे तो ये स्थल मार्ग से 1599 में भारत आया था। कासिम खान की बात करेंगे तो कासिम खान मुगल दरबार, मुगल सरदार था, ठीक है, जिसने 1631 में हुगली नदी के तट पर पुर्तगालियों को हराया था। ये कासिम खान जो थे ना, एक बड़ी सेना लेकर जाते पुर्तगालियों पे हमला करते, क्योंकि हुगली नदी के तट के पुर्तगाली जो थे लूटपाट के लिए क्या करते थे ना, उसका यूज करते थे। अल्फांसो डिसूजा की बात की, इसके नाम पे भारत में आम भी है, ठीक है। तो ये पुर्तगाली गवर्नर जिसकी प्रख्यात जेसुइट संत फ्रांसिस्को जेवियर भारत आए थे। फ्रांसिस्को जेवियर की बात की, इसको संत जेवियर भी कहते हैं, पुर्तगाली संत थे, भारत आने वाले पहले पुर्तगाली संत थे, ठीक है। इनके नाम से भारत में बहुत सारा आपको स्कूल मिलेगा संत जेवियर, ठीक है। नीनो दी कुन्हा की बात करेंगे तो 1530 में, ठीक है, कोच्चि से मतलब क्या करता है, राजधानी को परिवर्तन करके क्या करता है, गोवा लेकर आता है, ठीक है। अल्बुकर्क की बात करेंगे तो वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अल्मेडा की बात करेंगे तो पहला पुर्तगाली गवर्नर था। इसने कौन सी नीति चलाई थी, ब्लू वाटर पॉलिसी, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। वास्को डी गामा की बात करेंगे तो 1498 को कालीकट आया था। अब कुछ तारीख है, तारीख में नहीं कहूंगा इसे याद करने के लिए, कुछ कुछ तारीख इसमें गलती भी दिए हुआ है, फिर भी एक बार क्या करना, अपना तारीख आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। ये काफी स्टेटमेंट है, कभी कभी bpsc ने स्टेटमेंट खूब पूछे, जैसे सीडीपीओ वगैरह के एग्जाम में स्टेटमेंट बीच में बहुत सारे पूछ रहे थे, तो आप लोग इसको क्या करना, एक बार पढ़ लेना, जो इंपॉर्टेंट था मैंने पढ़ा दिया। हाँ, एक चीज और भी बता देता हूँ, जो वास्को डी गामा जब यहाँ पे आ रहा था इसको रास्ता तो नहीं दिखाता थे, गुज्जू भाई थे, गुज्जू भाई मतलब गुजराती थे, व्यापारी थे, उन्होंने रास्ता दिखाया था। क्या नाम था उसका,
अब्दुल मजीद।
हामिद।
हाँ ठीक है, क्या नाम था उनका? नाम अब्दुल मजीद, ठीक है।
मजीद।
तो इसको आप क्या करना, याद करना। अब मैंने ये पढ़ा दिया ना, एक बार मैं इसका नोट्स पढ़ा दूंगा, ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो किसी दिन ना एक दिन नोट्स पढ़ा दूंगा, नोट्स कैसे बनाते हो सिखा दूंगा, ठीक है, क्लियर?
Okay sir.
तो समझ में आई?
स्पेक्ट्रम के भी हर एक चैप्टर के नोट्स बनाने हैं क्या?